अगर गोभी से स्टार्टर जैसा कुछ बनाना है ना तो शायद ये आपको पसंद आए। और मैंने तो इसे बहुत बार बनाया है, क्योंकि मुझे तो बहुत पसंद आता है ये। तो सबसे पहले तो मैंने गोभी को उबाल लिया है थोड़ा सा नमक डाल के। फिर उसके बाद मैंने ले लिया है आधा कप दही, एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन पेस्ट, एक बड़ा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी, एक छोटा चम्मच गरम मसाला और दो बड़े चम्मच बेसन और आधा नींबू भी निचोड़ के डाल दिया है। और मैंने ले लिया है काला नमक। आप ना नॉर्मल नमक का भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन ना काला नमक से थोड़ा सा टेस्ट अच्छा हो जाता है, इसलिए मैंने वो लिया है। अब मैंने ना तंदूरी वाला सीख ले लिया है। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप पैन में ना थोड़ा सा घी या फिर बटर डालकर इसे पैन पे भी पका सकते हो। और अगर आपके पास ये है तो इस तरह से पकाकर इसे निकाल लेंगे। और अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक करना मत भूलना।